हाँ स्टूडेंट्स, तो हम मैं बात कर रहा था कि अब हम लोग आते हैं common disease इन ह्यूमंस वाली हेडिंग पर। ठीक है, अब इस टॉपिक को हम लोग डिस्कस करेंगे ह्यूमंस में कौन सी common diseases होती हैं। ओके, तो आपको जानना होगा कि जो डिजीज काजिंग एजेंट होते हैं, डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म, उन्हें हम कहते हैं पैथोजेंस। ठीक है, और पैथोजेंस कितने तरह के होते हैं? बहुत तरह के होते हैं पैथोजन। पैथोजन जो है वो बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, फंजाई हो सकता है, प्रोटोजोआन हो सकता है और हेलमिन्थीज हो सकता है, और भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ आपके यहाँ पांच तरह के बताए गए। कौन कौन से? बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, प्रोटोजोआन और हेलमिन्थीज। ठीक है, इतने पांच तरह के आपके दिए गए हैं। और उसके बाद सबसे जो सही चीज़ आपको जानना होगा वो ये जानना होगा कि कोई भी बैक्टीरिया या कोई भी वायरस जो, जो डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, मतलब पैथोजन का क्या मतलब है? पैथोजन वो होते हैं, पैथोजन वो पैरासाइट होते हैं जो जहाँ रहते हैं वही नुकसान पहुंचाते हैं, मतलब अपने होस्ट को ही नुकसान पहुंचाते हैं। इसका क्या मतलब? जिस थाली में खाएंगे उसी थाली में छेद करेंगे। ऐसी कहावत आपने सुनी होगी ना, बस पैथोजन को वही मान के चलिए, ये वही बंदा है नमक हराम वाला, मतलब आपका खाएगा और आपको ही नुकसान पहुंचाएगा। ऐसे लोगों से सावधान, ठीक है, ऐसे बोल दिया और कुछ मत समझ। ठीक है, तो हम लोग अब आ जाएंगे अपने, तो सबसे पहले मैं बैक्टीरिया की बात करता हूँ। तो ये जिस होस्ट में होंगे पैथोजन वही होंगे जो जिस होस्ट में रहेंगे, होस्ट जो होगा इनका उसी को ये लोग परेशान करने वाले हैं, जिसके यहाँ जाएंगे उसी को परेशान करेंगे। सबसे पहले मैं बैक्टीरिया की बात करता हूँ। पांच चीज़ों की मैंने बात, कौन कौन सी चीज़? Bacteria, virus, fungi, helminthes, protozoan, पांच चीज़ें गांठ बांध लो। ठीक है, आइए अब आते हैं बैक्टीरिया पर। बैक्टीरिया में सबसे पहला टाइफाइड फीवर, ये किस बैक्टीरिया से होता है? साल्मोनेला टाइफी एक बैक्टीरियम है जिससे आपको टाइफाइड फीवर होता है। ये बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है। ओके, और ये इसका जो पैथोजन होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन पे जाके अटैक करता है, और इसमें आपको 39 टू 40 डिग्री सेल्सियस तक का बॉडी फीवर हो जाएगा। ठीक, तो ये चीज़ें हैं। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी पैथोजन जिस आर्गन पर अटैक कर रहा है, जिस आर्गन पर रह के आपको नुकसान पहुंचा रहा है, इसका मतलब क्या है? वो उसके लिए सबसे सुइटेबल जगह है।
ठीक, सुइटेबल जगह का मतलब ये है कि वहाँ के पीएच, वहाँ का इन्वायरमेंट उसके लिए बेहतर है, वहाँ रहेगा, बढ़िया रहेगा, खाएगा पिएगा, वहीं पर लिव कर रहा है, वहीं पे आपको नुकसान पहुँचा रहा है उसी पार्ट में, बॉडी पार्ट में। उसके बाद धीरे धीरे वो ब्लड के थ्रू हर जगह पहुँच रहा है और सारे पार्ट को इफेक्ट कर रहा है। जैसे कि कोई भी पैरासाइट, कोई भी पैथोजन यदि आपकी स्टमक में रह रहा है, इसका मतलब वो लो पीएच पर एग्जिस्ट कर रहा है, लो पीएच उसके लिए सबसे बेहतर है। तो ये चीज़ आपको जानना होगा। तो मैं टाइफाइड की बात कर रहा था, टाइफाइड वाले टॉपिक पे आता हूँ, ज़्यादा इधर उधर नहीं तो, लेकिन मैं ये चीज़ें आपको बता दिया कि कोई भी ऑर्गेनिज्म वहीं, कोई व्यक्ति वहीं रहना चाहेगा जहाँ पर उसके लिए इन्वायरमेंट अच्छा हो। आप वहीं रहना चाहेंगे जहाँ आपको मज़ा आएगा। वैसे उसी तरीके से पैथोजन उसी आर्गन पर रहते हैं जहाँ इनको मज़ा आता है, जहाँ रह के आपको नुकसान पहुँचा सकें, तो उसी तरीके से ये लोग रहते हैं। तो ये जो टाइफाइड के बैक्टीरिया से कहाँ मज़ा आ रहा है, साल्मोनेला टाइफी को, इसको मज़ा आ रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ये वहाँ गया अपना काम धाम कर रहा है, वहाँ से आपको नुकसान। इसमें फीवर हो जाएगा 39 टू 40 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद इसमें कॉन्स्टिपेशन होता है और भी चीज़ें होती हैं, मैं सब कुछ आपको बताऊंगा। इसके ये किसके थ्रू फैलता है, ये फूड और वाटर के थ्रू फैलता है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर, दूषित जल और खाने की भोजन से, दूषित जल और दूषित भोजन से, ठीक है। और इसके लिए एक टेस्ट होता है, इसको पता लगाने के लिए एक टेस्ट होता है, उसका नाम है विडाल टेस्ट। विडाल टेस्ट कौन सा टेस्ट होता है टाइफाइड पता लगाने, विडाल टेस्ट, ठीक है। और उसके बाद आइए आप लोग अब कि विडाल टेस्ट, अब विडाल टेस्ट ये चीज़ मतलब टाइफाइड कहाँ से आया, कैसे आया, ये चीज़ आपको जानना जरूरी है। तो टाइफाइड का सबसे पहले जो हम लोगों ने जो सबसे पहले पकड़ में आया, एक फॉरेनर थी, उनका नाम था मैरी मेलॉन। वो बाई प्रोफेशन एक कुक थी, वो भोजन बनाती थी। वो वहाँ पर मतलब भोजन बना बना के लोगों को खिला रही थी, लोगों, लोग खाना खा रहे थे, उन्हें नहीं पता था कि इसमें हम लोग टाइफाइड का बैक्टीरिया पे। वो सालों तक टाइफाइड को बांटती रही ऐसे ही। उन क्या नाम था महिला का, मैरी मिलान, और उनका निक नेम था टाइफाइड मैरी, इसीलिए इसका नाम टाइफाइड पड़ा, उन्हीं के निक नेम की वजह से। टाइफाइड मैरी उनका निक नेम था, मैरी मिलान उनका वैसे नाम था, ठीक है। मतलब एक ठीक होता है बलौआ नाम, हमारे यहाँ यूपी बिहार में कहते हैं बलौआ नाम, एक ठीक होता है लिखने वाला नाम, लिखाई पढ़ाई पे कुछ और और वैसे कुछ और, ठीक है। वैसे नाम है परशुराम, बुलाएंगे ए परसुआ, ए परसा, ऐसे, ठीक है, समझ गए होंगे अब आप। तो उसी तरीके से सब सारी चीज़ें होती हैं। बाई प्रोफेशन एक कुक थी। और आपको इसमें क्या होता है, टाइफाइड में इंटर, अ, इंटेस्टाइनल परफोरेशन हो जाता है, जो कि डेथ भी हो सकती है सीवियर केसेस में।
बैक्टीरिया से होने वाले आपने एक डिजीज का नाम जान लिया, क्या है? टाइफाइड है, साल्मोनेला टाइफी से होता है। इसके लिए एक टेस्ट होता है विडाल टेस्ट। इसमें 39 टू 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बॉडी का बढ़ जाता है। इस ये कैसे, ये सबसे पहले इसका कहाँ पता लगाया गया? एक मैरी मिलान महिला थी जिनका निकनेम टाइफाइड मैरी था, उन्होंने सबसे पहले ये चीज़ फैलाई, वो बाई प्रोफेशन एक कुक थी, सिंपल। उसके बाद आइए न्यूमोनिया पर, जो दूसरी बैक्टीरियल डिजीज है वो है न्यूमोनिया। किस चीज़ से होता है? Streptococcus pneumoniae and Haemophilus influenzae. अभी मैं बता रहा हूँ, एनसीईआरटी पढ़ूंगा सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, मैं जो नोट्स बनवाने वाला हूँ, मैं सोचता हूँ कि चैप्टर के खत्म होने के बाद एक शॉर्ट नोट बनवाऊंगा। उसके लिए आप एक दस बीस रुपये वाली कॉपी रखिएगा अपने पास, शॉर्ट नोट। जिस दिन चैप्टर खत्म होगा मैं यहाँ पर व्हाइट बोर्ड पर जो आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं पॉइंट्स को लिखवा दिया करूँगा, ठीक है। एक ही दिन में एक दिन हम लोग यही रखेंगे नोट्स बनाने वाला, मतलब रिवीजन के लिए आप उसको देखें, एनसीईआरटी देखें, काम खत्म, और कहीं से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं। दो चीज़ें पढ़ना है, एक मेरा शॉर्ट नोट, एक आपको एनसीईआरटी। तो आइए दूसरी डिजीज जो बैक्टीरियल उसका नाम है निमोनिया। निमोनिया किस चीज़ से होती है? Streptococcus pneumonia and Haemophilus influenzae. इसमें क्या होता है? एल्वियोलाई इफेक्ट होती है, एल्वियोलाई में फ्लूइड भर जाता है जिससे रिस्पायरेशन में प्रॉब्लम होती है, और सीवियर केसेस में इसमें भी आपकी डेथ हो सकती है। इसमें कफ, चिल्स, फीवर, ये सारी चीज़ें होती हैं जो इसके सिम्टम्स हैं, ठीक, जो आपको दिखेंगे। सीवियर केसेस में इसमें भी आपकी डेथ हो सकती है। और भी बैक्टीरियल डिजीज है, कौन कौन सी है? दो तो मैंने आपको बता दी, एक टाइफाइड, एक निमोनिया। दो ही के बारे में एनसीईआरटी में डिस्क्राइब किया गया है, बाकी तीन के बारे में एनसीईआरटी में नहीं, मतलब पांच दी गई हैं एनसीईआरटी में, तो दो के बारे में मैंने आपको बता दी, दो डिस्क्राइब जो की गई हैं उनका नाम है क्या? टाइफाइड और निमोनिया। और तीन क्या है? एक है प्लेग, एक है डिप्थीरिया, एक है डिसेंट्री। ये तीन और तो कौन कौन से हो गए? Typhoid, pneumonia, plague, diphtheria, dysentery. तो ओके, तो सारी बैक्टीरियल डिजीज आते हैं वायरस पर। वायरस क्या होता है? वायरस से जो डिजीज होती हैं राइनो वायरसेस होते हैं, ग्रुप ऑफ वायरसेस, इनसे इन्फ्लुएंजा होता है, कॉमन कोल्ड भी कहते हैं इसको। तो ये चीज़ें हो जाती हैं आपका वायरस से। इसमें कॉमन कोल्ड में आप जान ही रहे हैं, स्नीजिंग, कफ, हेडेक, ठीक है, थोड़ा बहुत फीवर भी हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें वायरस से होती हैं। उसके बाद मैंने आपको जो चीज़ें पांच चीज़ों से मैंने बताया था, पांच पैथोजन कौन कौन बताया था, एक बार और रिवाइज करिए। Bacteria, virus, protozoan, fungi, helminthes. और उसके बाद तो आप लोग आइए, इसमें हम लोग अब बात करते हैं किसकी, प्रोटोजोआन के। वायरस की मैंने बात कर ली, अब आते हैं प्रोटोजोआन पर। वायरस की एक चीज दी गई कॉमन कोल्ड, ठीक, इन्फ्लुएंजा का virus, rhino viruses, group of viruses, ठीक है, ग्रुप ऑफ वायरसेस है राइनो वायरस, याद रखिए एक सिंपल कोई किसी एक वायरस का नाम नहीं है, ठीक है। तो ये group of viruses, rhino viruses. तो आइए अब आते हैं हम लोग किस पर, अब प्रोटोजोआन पर। प्रोटोजोआन से होता है मलेरिया। मलेरिया एक टीनी प्रोटोजोआन होता है, प्लाज्मोडियम एक टीनी प्रोटोजोआन है जिसके द्वारा मलेरिया होता है। और प्लाज्मोडियम की कई स्पीसीज है, वाइवैक्स, फैल्सीपेरम, ठीक है, और भी एक दिया गया है इसमें, इसमें दिया गया है malaria, vivax, falciparum, malaria. Malignant malaria किससे होता है, इसमें एक ही क्वेश्चन ही कुछ हमको ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, जिसको अभी अभी आपको याद रखना चाहिए। वैसे इंपॉर्टेंट तो एनसीईआरटी में सब है, लेकिन अभी के लिए जो मैं मेरे द्वारा आप सुन रहे हैं उनमें एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैलिग्नेंट मलेरिया किससे होता है? मलेरिया प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम से। मैलिग्नेंट मलेरिया प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ठीक। तो आप याद कर लीजिए। और ये भी याद कर लीजिए कि जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है, मतलब जो प्लाज्मोडियम है उसके लिए दो होस्ट होते हैं, एक मॉस्किटो होता है और एक ह्यूमन होता है। तो इसके दो होस्ट हैं, दो जगह ये रहता है, अपना जीवन काल अपना लाइफ साइकिल ये दो जगह पूरा करता है, एक ह्यूमन में दूसरा मच्छर में, मॉस्किटो में। और इसमें कौन सा मॉस्किटो होता है? फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो होती है जो इसको ट्रांसमिट करती एक व्यक्ति से दूसरे। किसी व्यक्ति को है मलेरिया, वहाँ गया उसको फीमेल एनाफिलीज, मतलब गया नहीं गई, फीमेल एनाफिलीज गई उसको काटी, वहाँ से उठाया उसने प्रोटोजोआन को ले जाके, फिर जब दूसरे व्यक्ति को काटेगी उसके सलाइवरी ग्लैंड के थ्रू उस व्यक्ति में गई, वहाँ पे भी उसको भी टाइफाइड, इस तरह से फैलता रहता है। मैं एनसीईआरटी पढ़ूंगा सब कुछ डिस्कस होगा, अभी तो ऊपर ऊपर की बातें हैं तो आप जान ही रहे। प्रोटोजोआन से एक और इसमें डिजीज दी गई है, उसका नाम है अमीबियासिस, ठीक है। प्रोटोजोआन से वो भी होती है, वो कौन से प्रोटोजोआन से होती है? Entamoeba histolytica. Entamoeba histolytica parasite है, ठीक है, लार्ज इंटेस्टाइन में लिव करता है ये, तो इसको भी आप याद कर लीजिए, एंटमीबा हिस्टोलिटिका। एंटमीबा हिस्टोलिटिका क्या होता है इससे? अमीबियासिस, इसको अमीबिक डिसेंट्री भी कहते हैं। तो प्रोटोजोआन से होने वाले इसमें दो डिजीजेस दी गई हैं, कौन कौन सी? एक दी गई है मलेरिया, दूसरी दी गई है अमीबियासिस या अमीबिक डिसेंट्री, ठीक है। दो दो चीजें इसमें दी गई हैं प्रोटोजोआन से। अमीबियासिस में क्या होता है? इसमें लार्ज इंटेस्टाइन तो इफेक्ट होता है, ये तो आपने जान लिया। इसमें भैया constipation, abdominal pain, cramps, stool में एक्सेस ब्लड आता है। और इसका एक मैकेनिकल कैरियर होता है, हमारे घर की मक्खियाँ, हाउस फ्लाई इसकी मैकेनिकल कैरियर है। हाउस फ्लाई क्या करेगी और ये कहाँ से मेनली कहाँ से फैलता है, मेजर इसका क्या साइट है? मेजर साइट इसका जो है वो स्टूल ही है, मतलब ह्यूमन स्क्रीटा से ही फैलता है, जिसको मतलब क्या कह सकते हैं, फीकल मैटर से, मतलब किसी व्यक्ति को जिसको अमीबियासिस है वो उसके फीकल मैटर पे गई कोई मक्खी बैठी, वहाँ उसने उसके साथ जो अमीबियासिस का जो क्या है प्रोटोजोआन है ना, प्रोटोजोआन है एंटमीबा हिस्टोलिटिका, उसके साथ आ गया, किसी सब्जी या खाने पे बैठी उस पर चला गया, अब उसको जो खाएगा उसको हो जाएगा। तो इस तरीके से फैलता रहता है। इसका मैकेनिकल कैरियर कौन है? हाउस फ्लाई, मतलब मक्खी, घरेलू मक्खी, ठीक है। उसके बाद इसमें हेलमिन्थिस से होने वाले डिजीजेस दी गई हैं, उनमें जिनमें से दिया गया है आपका फाइलेरियासिस इसमें दिया गया है, फाइलेरियासिस आप जानते होंगे, जिसको एलिफेंटिएसिस भी कहते हैं, और एस्केरिएसिस दिया गया है। दो डिजीजेस इसमें दी गई हैं, तो मैं दोनों के बारे में अभी यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। और आप एक और सुन लीजिए कि इसमें फंजाई से, और आप ये भी सुन लीजिए कि फंजाई से कौन से होते हैं। फंजाई से होता है रिंगवार्म, माइक्रोस्पोरम है जनरा, इसकी दो इस, इसके स्पीसीज भी हैं। स्पीसीज कौन कौन सी है, इसका जेनरा जो है वो क्या, जेनरा माइक्रोस्पोरम की स्पीसीज कौन कौन, ट्राइकोफाइटान है, एपिडर्मोफाइटान जो होते हैं और रिस्पॉन्सिबल होते हैं रिंगवार्म के लिए। कौन कौन, ट्राइकोफाइटान और एपिडर्मोफाइटान। ट्राइकोफाइटान, एपिडर्मोफाइटान, ट्राइकोफाइटान, एपिडर्मोफाइटान, ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, रिंगवार्म के लिए। फंजाई हैं। जेनरा क्या पूछ लेगा, जेनरा कौन सा है तो मुझे बता देना माइक्रोस्पोरम, ठीक है। अभी मैं बता रहा हूँ, अभी मैं पढ़ा भी दूंगा। और इसके लिए सबसे सुइटेबल कंडीशन जानते हैं क्या, गर्मियों के सीजन में होता है, जब हीट और मॉइस्चर इसको सपोर्ट करता है इसके ग्रो करने के लिए। मतलब गर्मी भी हो और मॉइस्चर भी हो, तो ऐसा कब होगा, पसीना होगा आपको, गर्मी हो रही है, पसीना हो रहा है, तो आपके जो, जो भी पार्ट होंगे जहाँ पर पसीना बराबर हो रहा है वहाँ को हर आदमी लगभग लगभग रिंगवार्म से परिचित है, क्योंकि यहाँ कभी-कभी उसको हुआ है या जिसको नहीं हुआ है उसके आसपास तो किसी ना किसी को होते हुए देखा ही होगा रिंगवार्म। तो ये सारी चीज़ें थी। तो हम इन सभी रोगों से कैसे बच सकते हैं, डिजीजेस से कैसे बच सकते हैं, हम अपने पर्सनल और पब्लिक हाइजीन को मेंटेन करके इन सब चीज़ों से हम बच सकते हैं, ठीक है। और कुछ डिजीजेज हैं जिनकी वैक्सीन भी है, आपको ये भी जानना बेहद ज़रूरी है कि कौन-कौन सी डिजीजेज की वैक्सीन आ गई है। तो अभी मतलब कोरोना को मत काउंट कीजिए, इसको मत काउंट करिएगा, लेकिन कुछ डिजीज हैं जिसकी वैक्सीन हो गई है, जिसका वैक्सीनेशन हो गया है। लगभग कुछ डिजीजेज हैं जो एकदम से समाप्त भी होगी, जैसे हमारा पोलियो, जिस पर पूरे वर्ल्ड ने, हमारे इंडिया ने भी, सभी ने मिलकर साथ में लड़ाई की और पोलियो को ख़त्म कर दिया। तो चार डिजीज हैं जो controlled by use of vaccine की गई हैं, जिनमें से सबसे पहला है polio, diphtheria, pneumonia, tetanus. Polio, diphtheria, pneumonia, tetanus. Polio, diphtheria, pneumonia, tetanus क्या है ये? Controlled by vaccine, controlled by vaccine. Polio, diphtheria, pneumonia, polio, diphtheria, pneumonia, tetanus, ठीक है, चार हैं। और एक और आप याद कर लीजिए कि डेंगू और चिकनगुनिया किस चीज़ से होता है, ये भी आपने सुना होगा इस डिजीज़ के बारे में। दिल्ली में बहुत बुरा कहर ढाया था, वैसे ढाया तो हर जगह था लेकिन वहाँ कुछ ज़्यादा ही देखने को मिल गया था, ठीक है। तो ये भी आप जो है, ये भी आप याद कर लीजिए। तो आइए, तो हम लोग अब देखते हैं इसके बारे में। और इंसेक्ट वेक्टर से कौन-कौन सी डिजीजेज जो है वो ट्रांसमिट होती हैं, एक मलेरिया और एस्केरियासिस, फाइलेरियासिस। मलेरिया और फाइलेरियासिस दो चीज़ों के बारे में आपके एनसीईआरटी में जिक्र किया गया। अब आइए हम लोग पढ़ते हैं डिजीजेस के बारे में जो एनसीईआरटी में दिया गया है, उसको अब डिस्कस पढ़ लेते हैं, पढ़ लेंगे लाइन बाय लाइन, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, आपको समझ में भी आ जाएगा।
आइए, तो common diseases in humans, इसमें आप पढ़ते हैं a wide range of organisms belonging to bacteria, मतलब एक जो a wide range of organism, बहुत से ऑर्गन जो हैं, मतलब ऑर्गेनिज्म जो हैं वो बिलोंगिंग किससे बिलोंग करते हैं, बैक्टीरिया से, वायरसेस से, फंजाई से, प्रोटोजोआन से, हेलमिन्थीस से, एटसेट्रा। ठीक, ठीक है, इन सबसे बिलोंग करते हैं और कुड का जो सकते हैं काज डिजीजेज इन मैन, और डिजीज मैन में डिजीज काज कर सकते हैं। ठीक है, such diseases causing organism are called pathogen. मैंने आपको बताया था कि डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म को क्या कहते हैं, पैथोजन कहते हैं। मैं कहता हूँ मेरी बातों को ध्यान से सुना करो, हल्के में मत लेना कुछ भी। Most parasites are therefore pathogen as they cause harm to the host. मतलब बहुत से पैरासाइट कहाँ क्या होते हैं, पैथोजन होते हैं और वो होस्ट को हार्म पहुंचाते हैं। मैंने कहा था ना कि जो पैथोजन होते हैं ना वो होस्ट को ही पत, वही कहा था ना, जिस पतली में खाएंगे, जिस पत्तल में खाएंगे उसी में छेद करेंगे। तो ये चीज़ मैंने आपको बताया था, नमक हराम होते हैं ये सब पैथोजन लोग, तो यही है। तो cause harm to host by living in or them, मतलब उनके ऊपर या उनके किसी आर्गन के अंदर, तो ये रह के उनको नुकसान पहुंचाएंगे। The pathogen can enter our body by various means. Pathogen हमारे बॉडी में बहुत तरीके से एंटर कर सकता है, कई तरीके से, भिन्न भिन्न प्रकार से। Multiply and interfere with normal vital activities resulting in morphological and functional damage. Morphological damage कर सकता है, फंक्शनल डैमेज कर सकता है किसी आर्गन का। ठीक है, pathogen have to adapt to life within the environment of the host. Host के जो शरीर के जो आर्गन है जहाँ पे उसको रहना है वहाँ के एनवायरनमेंट में वो अपने आप को क्या करता है, अडाप्ट कर लेता है। For example the pathogen that enter the gut must must know a way of surviving in the stomach at low pH, मतलब स्टोमक में होगा लो पीएच पे एग्जिस्ट कर रहा है, and and resisting the various digestive enzyme, और वेरियस डाइजेस्टिव एंजाइम भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। A few represent a few representative members from different groups of pathogenic organism are discussed here along with the disease caused by them. Preventive and control measure against the disease in general are also briefly described. मतलब यहाँ पर नीचे सभी डिस्क्राइब किए गए हैं कि वो कौन कौन सी हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए क्या क्या किया जा सकता है। तो आइए, Salmonella typhi is a pathogenic bacteria. मैंने पहले बताया था आपको टाइफाइड बैक्टीरिया से होता है। इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरिया है क्या है, Salmonella typhi is a pathogenic bacterium which cause typhoid fever.